हेलो गाइस वेलकम टू जो फाइंडर जो फाइंडर में आपका स्वागत है और आज हम बात कर रहे हैं फिर से हर्याना गुरूब डी परिक्षा को लेकर और आज मैं शैशन जो लेकर हूँ आपके लिए यह मोस्ट इंपोर्टन आपका विज्ञान का शैशन रहेगा ठीक है देखिए हर्याना के अजम जो नेशनल जी के आ रही है उसके अंदर जो है 70% जो आपकी साइंस ही पूछी जा रही है हरे के एक्षाम को उठा के देख लीजिए और इसमें भी मेरे ख्याल से ऐसा ही कुछ होने वाला है 70% जो साइंस का वेटी ज रहेगा यह वो कोशन है जो वीडियो को पोस्ट करके समय लेना और आंसर मेरे साथ बाद में मैच करना और बाद में जुरूर कमेंट करना कि आपके कितने कोशन ठीक हुए है मैं इसके आपको 25 कोशन देने वाला हूँ तो यह इस वीडियो का पार वन है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो और हमारे इस question का right answer होगा option D 80% वैसे accurate data जो हमारा इसका होता है वो 65 से 70 या 75% का होता है बट हमको option के साथ भी जाना है तो इसका जो right answer हम tick करेंगे वो क्या करेंगे हम 80% next है मनुष्य का समाने तापकरम लगबग होता है हमका हमारे सामने option आपके चारो screen पे हैं आप चाहें तो वीडियो को post कर सकते हैं नहीं तो आपना जवाब दे सकते हैं और हमारे इस question का right answer होगा option A 98.6 Fahrenheit बाकि अगर आपको मैं एक बात और बता दूँ knowledge के लिए तो ये data भी हमारा accurate नहीं है 98.4 Fahrenheit होता है हमारा इसका और अगर degree Celsius की बात करो तो 70 degree Celsius हम बोलते हैं एक्जामस में भी 70 degree Celsius आता है बाकि अगर accuracy की बात करो तो वो भी 36.9 degree Celsius हमारा जो है वो accurate होता है चलिए next question देखते हैं next question है अपका मानव स्रीर में अहार भोजन मुक्यता पचता है option है उदर बड़ी आत या क्रीत या फिर छोटी आत और हमारे इस question का right answer होगा option B छोटी आत में जो है वो हमारा भोजन मुक्यता पचता है next question है मनुश्य लोहा किस से प्राप्त करता है option है पनीर मचली पालक और दूद और हमारे इस question का भी right answer होगा option B पालक दिखिए इसने लोहे की बात करें तो हमारा पालक जो है बिल्यकुल right answer होगा पनीर में सबसे अदर प्रोटीन पाया जाता है मचली भी प्रोटीन का स्त्रोतर है और दूद भी ज़्यादा तर प्रोटीन का स्त्रोतर है और हमारा right answer होगा option D oxygen देखिए अगर तत्तव की बात करें तो सबसे दो जहाए वो oxygen पाया जाता है पर कई-कई books में carbon भी हमारा answer दिया हुआ है बट वो wrong है हमारा तत्तव की बात करें तो हमारा oxygen बिल्कुल ही right answer होगा next question देखिए किस पोश्रतत्तों का सरवर्थम मुँ में पाचन होता है अब देखिए जो मुँ में पाचन होगा वो चीज क्या होगी प्रोटीन वसा विटामिन या फिर carbohydrates अब देखिए हम अगर कोई भी चीज खाते हैं तो वो होती है चावल हो चाहे रोटी हो चाहे जो भी यानि कि किस अंग से शुरू होता है ये भी कोशन आपका repeated है exams का मुँ से, पेट से, यकृत से या फिर आत से और हमारा right answer का option A मुँ से जो है भोजन का पाचन शुरू होता है मुँ से और सबसे last में जो जाता है वो हमारा आत में जाता है और आत में कौन सी आत में जाता है तो छोटी आत में जाता है नेक्स दी की सिरीर में सबसे बड़ी हड़ी कौन सी है इंपोर्टेंट कोशन है ओप्शन है स्टेपिज, केशे रुख, फीमर और कपाल हड़ी और right answer हम देंगे फीमर को option B हमारा बिल्कुल ही right होगा ये हमारी जांग की हड़ी होती है सबको पत सबसे बड़ा अंग कौन सा है पर दीकी इसने ब्रैकेट में दे रखा है हमको आंत्रिक आंत्रिक यानिकी अंदुरुनी अंग पूछा है तो यह भी आपको कोशन थोड़ा समझना पड़ेगा option है इसके मस्तिष्ट को गुर्दा यकृत और हिरिद्य और इसका हमारा right answer का option option B यकृत जो है वो आंत्रिक अंग होता है सबसे बड़ा और अंत्रिक नहीं लिखा होता और अंग पूछा होता तो हमारा जो आंसर है वो किस पर जाता तो अचा पर जाता तो हमारा right answer त्वचा होता next देख लिजिए मानों मस्तिष्क को कितने ग्राम का होता है option ए साढ़े 250 से लेके 1400 के बीच इसकी range होती है जो next question है वो है मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है मस्तिष्क अनुमस्तिष्क मध्य मस्तिष्क या फिर प्रवमस्तिष्क right answer हमारा होगा option C प्रवमस्तिष्क जिसको हम आगे का भाग भी बोलते हैं वो हमारा मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है शरीर में सबसे बड़ी कोशी का कौन C है option है तंत्री का तंत्र या कृत रिद्दे या फिर किड़नी और हमारा right answer होगा option A तंत्री का तंत्र शरीर में सबसे बड़ी कोशी का पूछी है ठीक है लीवर पे मत जाना लीवर होती है हमारी गरंथी जिसको हम गलेंड बोलते हैं हमारी कोशी का होती है तंत्री का तंत्र सबसे बड़ी कोशी का शरीर में यही होती है नेक्स्ट कोशन है मनुश्य के सबसे चोटी गरंथी कौन सी है ओप्शन है लीवर, पिट्यूटरी, थाइमस या फिर लार गरंथी राइट अंसर होगा हमारा ओप्शन सी पिट्यूटरी गरंथी जाए सबसे चोटी गरंथी होती है लीवर सबसे बड़ी गरंथी होती है पि आयोडीन हमारा संचित होता है और इसी को इसे हमको थाइरॉक्सिन रोग हो जाता है जिसको हम घेंगा रोग भी बोलते हैं नेक्स्ट कुशन देखिए शरीर में मास्टर ग्रंथी किसे बोलते हैं ओप्शन है पिट्युट्री तिली थाइमस या फिर बुनर गरंथी राइट आमसर वोगा ओप्शन है पिट्युट्री गरंथी को भी बोलते हैं इसका दूसर नाम एक सेल टर्सी का भी इसका नाम होता है खहरिए हर्याने के उप्षाप्स पर पाएंगे आप दीखिए उर्य सीदेखिर की सबसे लंभी घ्रंती होती है हडडी होती है फिमर तो फिमर हम कहा पाएंगे छांग में पाएंगे राइट अंसर हमारा यही होगा हम्मे कितनी बार सांस लेते हैं 16-18, 30-20, 110-10, ligy हैं फिर 4 एट राइट अंसर हम वारे हम 18 में फिर छांस यहां Azer हम राइट अंसर हमारा होगा option बी टांग में जो है वो टीबिया हड़ी पाई जाती है नेक्स्ट है वह अंग जो मानव स्रीर में पित उत्पन करता है पिताश्य यक्रित ग्रास नली या फिर गुर्दा राइट अंसर होगा हमारा option बी लीवर यानि कि यक्रित जिसको बोलते हैं वो लीवर उत्पन करता है और पिताश्य के अंदर लीवर स्टोर होता है ठीक है नेक्स्ट कॉश्ट अप्थालमिस्ट संबंदित है यह एक रोग होता है और यह किस से संबंदित होता है यह आपको बताना है राइट अंसर होगा option डी अप्थालमिस्ट जो है वो आँख से संबंदित रोग होता है मानव श्रीर में कौन सा पदार्त ततकाली कुर्जा का स्त्रोत्र होता है जिससे एकदम से एनरजी मिल जाती है वो प्रोटीन, विटामिन, खनीज, लिवन या फिर कर्भोहईडरेट्स राइट अंसर होगा हमारा ओप्शन D, कर्भोहईडरेट्स हमारा ततकाली कुर्जा का स्त्रोत होता है और इसके अंदर जो है वो गुलकोस जो अगर ऑप्शन में जाते है वो भी हमारा राइट अंसर हो जाता है नेक्स्कुशन मानव श्रीर का रख्त का पिय अचमान कितना होता है यह तो सिंपल सा क्वोश्चन है option आपके सामने screen पे हैं और हमारे इस question का right answer होगा option C 7.4 next है जिकिए 6 जो होता है वो हमारा मुत्र का प्याजमान होता है मनुष्य के हिरिद्दे की समाने स्पंदन गती प्रती मिनट कितनी होती है ये भी simple question है option आपके सामने है और इसका right answer है option B 72 time जो है एक मिनट में मनुष्य का धड़कता है next सर्वधाता रुधीर वर कौन सा है अब देखिए बात करते हैं सर्वधाता की यानि की universe donor इसको इंगलिश में बोलते है right answer होगा option D O अब सर्वग्राही कि इसको बोलते हैं जो कोई सबी बलेड को धारन कर लेता है वो होता है हमारा option B A B ठीक है इसको बोलते हैं universal ticker next question देखिए next AB group वाला व्यक्ति किसे खून दे सकता है जिसका group A और B हो यानि की अलग लग नहीं है यह AB group है option आपके सामने screen पे हैं और मैं इस answer आप बताने जा रहा हूँ आपको इसका answer का option B केवल AB वाले को ही AB group जो है वो बलड दे सकता है ठीक है यह याद रखना AB group वाला बंधा केवल अपने ही AB वाले group को ही बलड दे सकता है तो guys आज के लिए इतना ही उम्मीद करतों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like करना और channel को subscribe कर देना next part जल्दी upload करते है thank you guys for love and support धन्यवाद दोस्तों